दोस्तो इस वीडियो में अज़ हम बात करने वाले हैं टेबल टैनिस प्लेयर मनीका बत्रा के बारे में मनीका बत्रा को तो शायद आप जानते होंगे लेकिन मैं आपको बता दू मनीका बत्रा ने अपने टेबल टैनिस की वज़े से कई बार गोल्ड, सिल्वर और ब्रोंज मैडल जीता है तो इस वीडियो में इनकी लाइव इस्टैल और बायोग्राफी के बारे में बताने वाले हैं अगर आपको मनीका बत्रा अच्छी लगती है तो इस वीडियो कर दे लाइक अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लें मनीका का फुल ने मनीका बतरा है प्रोफीशन से मनीका टेबल टैनिस प्लेयर है मनीका का जनम 15 जून 1995 को देली में हुआ और 2021 के हिसाब से ये 26 साल की है दोस्तों मनीका ने चार साल की उमर से ही टेबल टैनिस खेलना शुरू कर दिया था और इनका एक भाई और एक बहन है जो की दोनों ही टेबल टैनिस प्लेयर है और मनीका ने स्ट्रीट लेवल अंडर 8 टूर्नमेंट जीता और इस मैच को जीतने के बाद मनीका ने फैसला लिया कि वो कोच संदीप गुपता से ट्रेनिंग लेंगी जिन्होंने मनीका को हंसराज मौडल स्कूल जाने की सला दी जहांपर टेबल टैनिस का बहतरिन ट्रेनिंग मिलती है और इन्होंने अपने सेकेंडरी एजुकेशन की पढ़ाई भी दिल्ली हंसराज के मौडल स्कूल से की और ग्रेजेशन की पढ़ाई करने के लिए दिल्ली क जीसस एंड मेरी कॉलेज चली गई हाला कि टैनिस पर ध्यान देने के लिए इनों ने फर्स्ट एर में ही कॉलेज छोड़ दिया और बहुत ही कम लोगों को पता है कि शुरुवाती दिनों में मनीका बत्रा को मॉडलिंग के भी ओफर मिले हाला कि मनीका ने टेबल टैनिस पर ध्यान दिया और मॉडलिंग ओफर को रिजेक्ट कर दिया अब बात करते हैं मनीका बत्रा के करियर के बारे में मनीका ने 2008 में सिर्फ 13 साल की उमर में इंटरनेशन लेबल टूनामेंट में भारत को रिप्रेजेंट किया और 2011 में चीले ओपन के अंडर 21 केटेगरी में मनीका ने सिल्वर मेडल जीता और मनीका ने ग्लेस गो में 2014 कॉमन वेल्थ गेम में भारत को रिप्रेजेंट किया जहां वे कौइटर फाइनल तक पहुँचने में कामियाब रही और 37 मनीका ने 2014 के एशन गेम में भी पार्टिसिपेट लिया और मनीका ने 2015 में कॉमन वेल्थ टेबल टैनिस चैंपियनशिप में तीन मेडल जीते जिसमें महिला टीम में सिल्वर मेडल जीता अंकीता दास और मोमा दास के साथ मिलकर और हुमेंस डबल में अंकीता दास के साथ मिलकर जीता और सिंगल्स में ब्रॉंज मेडल जीत कर अपने नाम किया और दोस्तों मनीका ने 2016 साउथ एशन गेम में तीन गोल्ड मेडल जीते मनीका बत्रा ने कॉमन वेल्ड गेम 2018 में टेबल टैनिस महिला सिंगल्स फाइनल में सिंगापूर की मियांग यू को हराकर गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रच दिया इसके साथ ही वे Commonwealth Table Tennis में Gold Medal जीतने वाली पहली भारतिय महिला भी बनी ये टूनामेंट मनीका बत्रा के लिए किसी सपने से कम नहीं था क्यूंकि उन्होंने चार competition में चार medal जीते थे जिसमें से दो Gold Medal, एक Silver और एक Bronze Medal शामिल था और 2020 टोकियो उलम्पिक में इनको हार का सामना करना पड़ा और दोस्तों मैं आपको बता दू, 2020 में ही मनीका को राजीव गांदी खेल रतन का अवर्ट से नवाजा भी गया दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताना मनीका बत्रा आपको कैसे लगती है चली मिलवाती हैं आपको मनीका बत्रा की फैमिली से तो इनके फादर का नाम है गिरिश बत्रा और इनकी मदर का नाम है सुस्मा बत्रा और इनके एक भाई भी है जिनका नाम है साहिल बत्रा और ये मनीका बत्रा से बड़े हैं और इनकी एक बहन भी है जिनका नाम है आचल बत्रा और ये भी मनीका से बड़ी है वहीं बात करें इनके relationship status के बारे में तो मैं आपको बता दू मनीका बत्रा भी unmarried है और इनका कोई भी boyfriend नहीं है मनीका बतरा के आउस के बारे में तो दोस्तों मनीका अपनी फैमिली के साथ नरैनल यहार डेली में रहती है वहीं बात करें मनीका के कार कलेक्शन के बारे में तो इनके पास कार ही Honda City ZX और इस कार की प्राइज है फोंटिल लैक रुपीज और दोस्तों मनीका के पास एक स्कूटर भी है इनके पास वस्पा स्कूटर है और इस स्कूटर के प्राइज है वन लैक रुपीज वहीं बात करें मनीका बत्रा के इंकम के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू मनीका बत्रा टेबल टैनिस खेल कर अच्छा कासा इंकम कर लेती है और इनको जाधा तर प्राइज मनी भी मिलते हैं जब यह मैच जीतीती है वहीं बात करें मनीका के नेट वर्थ के बारे में तो इनका नेट वर्थ है 90 लाक रुपे तो ये थी मनीका बत्रा की लाइव इस्टाइल वीडियो आपको वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छे लगए हो तो इस वीडियो कर देना लाइक अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना